कि वंस अगेन वेलकम टू एमेनेस आज की लेक्चर में हम क्लास 12 के चेप्टर 3 मैंट्रिक्स का जो हमारा नेक्स टॉपिक है वो है परिवर्थ आप्व्यू और सम्मित आप्व्यू और विसम सम्मित आप्व्यू कौन से होते हैं तो डिस्कस करते हैं हम सबसे पहले है परिवर्थ आप्व्यू को हम ट्रांस्पोज और मैट्रिक्स भी करते हैं परिवर्ग आपको एक अनो दे रखा एक है एक मैट्रिक्स है तो हम उसे एककी को यह पर याप कर दिदिया us आपको क्या करना है को उसका ट्रांस-पॉज निकालना और किस तरीकी से हैं रो को कॉल्म में डेते हैं अफ्वर एकजाम्पल आपके पास कोई वी आभ्यू दे रठा है आप एक दू, टीन जाहिए क्समाइब रो में है जैसे पहली रो में है एक और दो और दूसरी रो में है तीन और चार तो उसको हम कॉलम में लिखेंगे तो एक यहां जाएगा दो यहां जाएगा तीन यहां जाएगा चार यहां जाएगा तो यह हमारा क्या हो गया transpose of matrix या परिवर्थ आप दियुँ जरूरी रही है कि row के elements को column में लेखें आप column के elements को row में भी लिख सकते हैं पर एक row के element एक column है दूसरी row के element दूसरे column में आपको लेखने है that is the transpose of matrix या परिवर्थ आप दियुँ दूसरा आता है आपका sum with up view सम्मित आप view की ये property है अगर आप किसी भी matrix का transpose करते हैं किसी भी matrix का transpose करते हैं या परिवर्थ करते हैं तो आपको result में वही matrix दुबारा से मिलेगा तो ऐसा आप view क्या होगा आपका सम्मित आप view होगा that means आपने row को column में change कर दिया column को row में change कर दिया तब भी हमारा matrix वही रहा जो question में था तो ऐसा आप व्यू आपका क्या होगा सम्मित आप व्यू या symmetric matrix next आपका आता है third विसम सम्मित आप व्यू या anti-symmetric matrix इसमें क्या है आप जब किसी matrix का transpose करोगे तो original matrix का ये negative होगा a- equals to minus a that is called anti-symmetric matrix मतलब आपने row को column में change कर दिया तो जो आपको matrix मिलेगा वो original matrix के तब बरावर होगा जब उसमें से आप whole में से minus common दे लोगे that is called anti-symmetric matrix अब exercise 3.3 आपकी इनी topic पर बेच्ट है उसी में एक topic की ये भी आता है फिरतेक बर्ग आप्डियू को पर तेक बर्ग आप्यू मतलब जो भी हमारे पार square matrix है उसको हम एक सम्मित और एक विसम सम्मित एक सम्मित कोन सी ये वाली नमबर दो एक विसम सम्मित कोन सी नमबर 3 इन दोनों के योगफर के रूप में आप व्यक्त कर सकते हो इसी भी square matrix को आप एक symmetric matrix और एक anti symmetric matrix के sum के रूप में आप उसे denote कर सकते हो योगफर के रूप में व्यक्त कर सकते हो उधारण के लिए मैंने एक फ्रशन रिखा है ए बरावर तीन पांच एक और माइनस एक तीन पांच और एक माइनस एक आपको इसको सम्मित और विसम सम्मित आप व्यक्त करना है तो पहले आप यह देखो यह बरगाप व्यक्त करना है कि हम P equals to half A plus A dash पहले निकालेंगे, half A आपके पास क्या है, वो लिख लो, 3, 5, 1, minus A, plus A dash, A dash का मतलब मैं बता चुका हूँ, के वर रो के elements को आपको किस में लिखना है, column में लिखना है, तो रो में आपके element कौन से है, 3 और 5, तो उसको पहले column में लिखोगे आप, 3 और 5, दूसरी row के जो elements हैं, 1 और minus 1, उसे आप किस में लिखोगे, दूसरे column में लिखोगे, 1 और minus 1, और इनको एक bracket में आप बंद भी करोगे, इस तरीके से, और equal में इनको sort कर लेते हैं, addition में आपको पहले ही बता चुका हूँ, किस तरीके से addition होता है, पहले अवे में पहला अवे plus होगा, 3 में 3 को plus करोगे तो 6 मिलेगा, 5 में 1 plus करोगे, 6 मिलेगा, 1 में 5 plus करोगे, 6 मिलेगा, minus 1 में, फिर minus 1 plus करोगे, तो minus का 2 मिलेगा, अब यहाँ पर 1 बटे 2 रिखा, इसका मतलब 2 से आपको भाग करना होगा, 2 ती अच्छे, 3, 3, 3, 3 और minus 1, यह आगया आपका, अब आपको यह चेक करना है, इसका P डेस निकालोगे आप, क्या निकालोगे, P डेस, मतलब परिवरत आपकी, तो इसकी जो रो है, उसको आप कि इसमें लिखोगे, कॉलम में, पहले कॉलम में और इसको दूसरे कॉलम में, तो पहले कॉलम में आएगा आपका 3 और 3, दूसरे कॉलम में आएगा 3 और minus 1, क्या यह वही मैट्रिक्स है, जो आपको औरेजिनल कुशन में आपके पास थी, इसमें और इसमें कोई डिफरेंस न करता चुका हूं कि अगर फीडेस बरावरती है या एडेस बरावरती है तो वो आपको क्या होता है समय में आप यह होता है नेक्स्ट इसे नमबर बंदे देते हैं नमबर टू क्यों इक कशन बरेंगे उसी तरीके से भी इसको फोल और इसमें क्या वह गार्ञा कि माइनस करना एंच माइनस है ऑफकर इनको मैनस करते हैं माइनस पांच करोगे माइनस चार और माइनस एक और माइनस माइनस प्लस एक तो जीरो मिलेगा ओके तीन माइनस तीन जीरो पांच माइनस एक चार और एक माइनस पांच चार और माइनस एक फिर प्लस एक जीरो दो से आपको भाग करना होगा तो 0, 2, माइनस 2 और 0 अब आप निकालों यहां से Q- Q- का मतलब रो को कॉल्म में चेंड करो तो पहली रो आपकी कौन सी है? 0 और 2 इसे आप कॉल्म में चेंड करोगे इसे दूसरे कॉल्म में देखोगे तो आपका आगया 0, 2 और माइनस 2 और 0 अब इसमें से आप माइनस कॉल्म लोगे तो आपका आजाएगा 0, 2, माइनस 2 और 0 अब माइनस कॉल्म लेने के बाद जो आपके पास मैंट्रिक्स बनी है क्या यह वही मैंट्रिक्स है जो पहले थी? बिल्कुल है और वो हमारी किस के बराबर थी? तो q dash हमारे पास आ गया, किस के बराबर? माइनस q के बराबर आ गया इसका मतलब यह कैसा आप व्यू हो गया? बिल्सम सम्मित आप वी हो गया बिल्सम सम्मित आप व्यू गया अब इसके बाद परश्र के अनुसार हमें क्या करना है इन दौनों को में आफ्जू के बरावर लेखना है P और Q का संग करेंगे P और Q का संग मतब प्लस करेंगे तो P आपके पास कितना था 3, 3 और 3 माइनस 1 और इसी प्रकार Q कितना था हमारे पास Q आगया था हमारे पास 0, 2, माइनस 2 और 0 इनको प्लस कर लेते हैं प्लस करने पर 3 प्लस 0 करोगे तो आपको 3 मिलेगा 3 और 2 को प्लस करोगे 5 मिलेगा 3 में से 2 माइनस होगा 1 मिलेगा माइनस 1 में से 0 प्लस करोगे माइनस 1 मिलेगा यह आपके पास वही मैट्रिक्स आनी चाहिए जो आपको question में दे रखी थी that means यह same महीं आ गई इसका मतलब P plus Q बरावर A के हम लिख सकते हैं P plus Q बरावर A जिसमें P हमारा एक सम्मित आप व्यू है Q हमारा एक बिसम सम्मित आप व्यू है तो हमने इसको क्या किया एक सम्मित आप व्यू है और एक बिसम सम्मित आप व्यू के योगफल के रूप में हमने इसको ब्यक्त कर दिया इस तरीके से हम Q कर सकते हैं Next है Q नमर बन Next question A equals to 1-1, 2-3 Simple आपको क्या करना है इसका परिवर्थ निकालना है तो simply पहले रोको आप पहले कॉलम में लिखोगे 1-1 और दूसरी रोको दूसरे कॉलम में लिखोगे तो वो आपका हो गया परिवर्थ Next question number 2 Cos alpha minus sin alpha sin alpha cos alpha A plus A ds परावर आपको I given है और alpha का मान आपको बताना है तो A plus A ds को मैं डारेक्ट इहां पर दिख रहा हूँ तो A में हमारा क्या आएगा Cos alpha और sin alpha फिर minus sin alpha और आपका cos alpha प्लस A ds अब A ds में आप क्या करोगे जो इसमें रो में element है वो कॉलम में लिख दूँ Cos alpha minus sin alpha और फिर sin alpha और कितना cos alpha पहले इतने को sort कर लेते हैं प्लस करोगे तो cos alpha cos alpha आपका हो गया 2 cos alpha यह वाला आपका 0 हो गया ऐसे यह 0 हो गया यहां पर आगया 2 cos alpha एक कॉल में हमने 2 cos alpha common ले लिया तो हमें मिल लिया कितना 1, 0, 0, 1 यह हो गया आपका 2 cos alpha यह आपकी identity matrix हो गई एक i आप जो जो मैं बता चुका था विकरण में एक element होता है और बराबर में यह किस के चल रहा था i के चल रहा था तो बराबर में भी आप i लिखोगे i से i cancel out हो जाएगा that means 2 cos alpha बराबर आपको 1 मिलेगा तो यहां से cos alpha बराबर 1 वटे 2 cos की table में किसका मान होता है cos 60 का तो यहां से आपको alpha कितना मिल गया alpha बराबर 60 alpha खमान में निकाल दिया questions आज के इस वीडियो में इस lecture में हमने exercise 3.3 के कुछ question से वो हमने solve किये और topic हमारा कुन कुन सा था transpose of matrix symmetric matrix और skew symmetric matrix यह हमने इसमें discuss किया था आप हम next lecture में इस चेप्टर का last topic है कि CV matrix का inverse find करना होगा मतलब उसका विद्करम आप भी निकालना होगा by elementary transformation that means आप उसमें row operation का भी उज़ कर सकते हो row transformation या column transformation का भी आप उपयोग कर सकते हो तो next video में उस topic को हम discuss करेंगे पट्राइबग करेंगे पट्राइबग पट्राइबग पट्राइब झाल झाल